हेलो दोस्तो मैं सुजीत कुमार एडवांस एक्सेल ट्रेडिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हमारी इस पैथन क्लास में और आज हम बात कर रहे हैं पैथन के इंडिविल फंक्शन्स लास क्लास में हमने कॉंप्लेक्स नंबर तक परहा था अब उससे आगे बात करते हैं ह P L A Dr. Delete Attribute Functions हम यहां पिन क्लासे करते हैं इसे क्लास में हम यहांपर देते हैं पर्शन इस तरह सेुझक्लासम का सकते है पर्शन में हम यहांपर लिखते है यह पृजिए सुजीव फिर यहां पर देते मुटन में की एज 33 और यहां पर लिखते हैं कम सी यू या कंपनी इक्वल टू आई-पीटी आई-पीटी इस इन्वर्ट अब माल दीजिए मुझे इस में से पर्सम का एज डिलीट करना है तो कैसे करेंगे इसके लिए हम लगाएंगे फॉर्मूला दी एल डिलीट एडबल टी या एक्टिब्योट और यहां इसके अंदर हम देते हैं पर्सम और क्या डिलीट करना है तो इन्वर्टर को हम देते हैं एज इसको थोड़ना होगा अब यहां पे हम करते हैं प्रिंट में देते हैं पर्सम इसको करना है पर्षन करेंगे यहां पर कंपनी आ जाए कि कंपनी आ गया अगर हम पर्षन डॉट नेम करते हैं तो इसका एक में डबल डॉट लग गया यहां पर देखेंगे आपका नेम आ गया लेकिन यहां पर पre son करते हैं तो आप देखेंगे की यहँ रीद्र का डिलीट हो चुका है इसलिए एट नहीं है तो डिलीट अगर आपने क्लास मुलाया है अगर आप खटाना चाहते हैं बीचे में तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं तो इसमें आप पी करके नोटपड में डाल देते आप अगला यह आता है वह आता है एकलर दी आईएले फार्मॉला किया है तो डिय आईय Carson किया क्या क्रों ओडाकर इस्पले कंटेंड है उसको डिफ्रे डिलीटोपड कर दे शेव अंगर्डे हैं इसbecिक्वक्री फार्मॉतम्हां जबनां को रकलेएड सुने हिए इस नहीं त प्रिंट में हम यहां पर डालते हैं पर्स तो अब यहां से करते हैं तो रूं करते हैं आप देखेंगे पुड़ा डायक्टी दे दिया है प्रिंट में पूरा रूप में आपको दिखाएगा पूरा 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 रूप में आपको दिखाएगा इसका ध्यान आप रखेंगे अब दियार के बाद आता है अब दियार के बाद रहा है एक आपका डिप मोड भी है लेकिन डिप मोड क्या करता है आपका यह निकालता है रिमिंडर निकालता है जी आप डिप मोड क्या करता है अब यहां पर इस पर आते हैं हम यहां पर लेते हैं एक्स एक्स इक्वल टू हम यहां लेते हैं डी आई V MOD MOD और DIV MOD के अंदर हम यहां ते 5,2 कर देते हैं अब X पर रेखी क्या X पर आएगा 1 क्या आएगा 1 प्रिंट के अंदर X करते तो 1 आए तो कि जो बचेगा जो डिमाइंडर बचेगा और यहां पर 1 बचेगा तो है पर 2,1 दिखा है 2 हो गया हमारा one fall और one हो गया हमारा sales fall तो आपको div mode इसके लिए यूज करता है div mode के आता है emulate enumerate करके enumerate होता है आपको किसे का enumerate होता है convert the tuple into emulate object जैसे आप इसको कट करके हां रखते हैं छोटी से functions है इसको ज़र करी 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 इसको यूज होता है वर्ड में गाहन cinnamon जै्कि एक अब मैं इसको प्रिंट हो यहां पे वाई एक्वल टू यहां पे लगाते हैं एन यू यू एनुमेरेट और फिर यहां पे हम करते हैं प्रिंट प्रिंट में लिखते हैं वाई कि अब देखें क्लास कि हमने टीरे यहां पर है अच्छा इमलेट आपकर हम दाला नहीं है इसके अंदर शूंप आप देखें यहां पे आए थे पूरा का पूरा अबजेक्ट और एक इसका जो इमुरेटऱ नंबर है इसमें आपके आपके शोगत बहुत तम दिरोब होता है फिर आता है फॉर्मुला एविल नाम का फॉर्मुला एचली इसके बारे में जाने के इसको कट करते हैं इसमें क्या होता है जिसे मान लिजी कि मैं एक्स के ऊपर अपना कोट डाल रिया हम एक्सल में इसका यूज करते थे और इंडायक्ट फॉर्मुला तो प्रिंट 55 कर दिया हम मुझे यहां पर जस्ट करना है इविल इसको गुला जाता है इविल के अंदर हम एक्स कर दिये तो सिंगल कोड में डाला हुआ जो एसाइमेंट है उसको क्या करेगा उसको कोड की तरह करेगा और देखेगा प्रिंट 55 कर दिया तो यह आपका कभी कभी हमारा यूज हो जाता है जब तो हम कॉंकेट करके कुछ कोड बनाते हैं इसका यूज हम लोग कर सकते हैं इविल के में इस कि इसए करत से हैं इस इसी तरह करता है कि अगर आपका जी तरह में लिख दीए तो इसका यूज करता है अब इसके हम definition की बाद करें इसका definition है execute the block of code तो यहां में लिखते है X equal to in the inverted comma में हमने लिख दिया name equal to चुब जाते हैं नेम नेम इक्वल टू शुक्त शुचीद slash and print ने हमने कुछ इस तरह से लिखा हमने कोड ब्लॉग को इन्वर्टर कुमा में लिख दिया अगर मैं इसको एक्स इक्वल टू करते हैं तो आपका इससे पहले का कोड था हमारा प्रूज होता है प्रूज है कि एक एज का लिस्ट मनाया इसमें हम कर्ली राइक वे देते हैं 5,12,17,18,24,32 अब मैं यहां पर इकमेट बंड हो गया गलती से क्लिक हो गया प्रॉज हुआ अग यहां पर एंटर बेस करता हूं और यहां पर फंक्शन डिफाइन करता हूं इसने हमने एक सब्सक्राइब यहां पर कंडिशन देता हूं कि एक सब्सक्राइब यहां पर हमने एल्स लगाया और एल्स में दिया रिटर्न ट्रू और यहां पर हम देते हैं एक सब्सक्राइब फिल्टर फिल्टर के अंदर में माई फंक्शन और उस कॉमा इसके अंदर देते हैं एज अब मैं यहां पर लिखता हूं यहां के प्रिंट कॉम क्या नमबर आएंगे तो में इसने क्या किया कि फिल्टर ने जिसे माई फंक्शन आप कई सारे रिटर्न करेगा एक रिटर्न करेगां कईसारा तरू रितरन करेंगा जहां जहां माई फंक्सीन में टू है उसका एग तो इसको ट्राइक करके देखते हम यहां देखें अधारा चोविस बतीस टो पिट्रल्णूला जो है आपका एक डाउन करता है कि यहां पर क्या हुआ कि जब ए तो यहां पर हो यहां पर थी हमारे हैं 10 यहां पर 5 में all right यहां पर प faut-force फाल्स फाल्स तो आपका जो है नहीं यहां पर फॉल्स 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 यहां तक फॉल्स तक फिर 18 , 24 , 22 है तो जितने फॉल्स पार्ट है उसने यहांप उठाके आपको दे लिया तो फिल्टर के अंदर जो एक लिस्ट के देते हैं वहां बिलकुल Excel के टरह किता अब इसमें आगे बढ़ते हैं अब आहे हैं hot फ्लाट फॉलाट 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 बता यह इसलोट क्या करता है आप कैसे इन तो था इसलोट होता या फ्लॉट में इस्तिमारत लिज़ें कि हमने x equal to 3 कर दिया मैं यहां पर कर देता हूं फ्लॉट और यहां पर कर देता हूं x तो क्या करेगा 3.00 कर देगा अगर प्रिंट करके देखे आप यहां पर प्रिंट में हमें करता हूं x तो आपको 3.00 आपको दिखा देगा यहां पर हमें देना होगा एक्स इक्वल टू तो फ्लॉट में नंबर को करता है उसके बाद बात आती है format आपने इक जगह पर देखा होगा एक जगह पर मेरे format अप्लाई किया है इससे पहले तो क्या है format formula चलिए हम बात करते हैं जैसे मान लिजिए हमने यहां एक calculation करते हैं हम बोलते हैं कि हमारा cell इक्वल टू 50 है और मेरा by इक्वल टू 45 तो मुझे यहां पर प्रॉफिट परसेंटेज चाहिए प्रॉफिट परसेंटेज तो पी पी इक्वल टू इन दे इन्वर्डर कॉमा हमने बोला कि सेल मैनस बाइ डिवाइड बाइड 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 पर प्रॉब्लम यहां कि यह तो डेशनल में आएगा दैन है यहां पी पी इक्वल टू मैंने लगाया फॉमुला फॉर्मिट का और फॉर्मिट में बोला कि पी पी को कनवर्ड कर दो परसेंटेज में किसमें परसेंट में अब मैं इसको प्रिंट करता हूं तो प्रिंट में अगर मैं पी पी करता हूं तो आप देखें कि रिजॉल्ट परसे बाया तो जो भी आप दालेंगे उसको परसेंट में कर देगा अब माल लिजिए कि बहुत सरा जीरो है तो मैं यहां पे देता हो जीरो क्वाइंट जीरो परसेंट लोगी एकसल में देते हैं यहां देख एलेवन परसेंट आएगा तो आपका राउंड कर देता है तो डेश्मल हटाने के लिए इसका यह आप कर सकते हैं, 0% करोगे, 0.0 करना है, 0.0, तब देखेंगे, यहाँ पे 11% आप, तो format में और स्क्यार क्या भी है सकते हैं, तो format में यहाँ हम % देते हैं, % होता है, जर्नल करना, जर्नल होगा, अप्टल करना, अप्टल के लिए हो देंगे, अप्टल के लिए, नंबर में तो यहाँ पे हम, प्टल टू वापस format, format के अंदर में मैं यहाँ पर देता हूँ, प्टल कॉमा जी, जी फोर जर्नल, अब यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ, प्रिंट में मैं यहाँ पर कर देता हूँ, तो अब देखेंगे, आपके फ़र्ट दो चीदित आए गया, वापती पर जर्नल होता है, इसा एंड करते है, प्रिंट में कनवर्ट हो चुका है, तो मैं इस लाइन के परता हूँ, डिलीट, अब रण करूँ, अब आया, अगर आप परसेंटेज करते हैं, तो परसेंटेज से वापस नंबर में कनवर्ट करना था, तो मुस्की लगाता है, क्योंकि परसेंटेज सेंबल हो जाता है, वो टेक्स्ट बन जाता है, साथ इसका रहाएं, तो जो भी फॉर्मेट आपको देना चाहती है, यहां पर दे सकते हो, यहां पर क्या क्या बताएं तो आपको, और एस इस जो है हम, सिर्फ जो है नंबर पर ही देते हैं, क्योंकि अपना नंबर अपर करता है, आप इसमें कॉमा कॉमा लगाएंगे तो थॉर्म सेप्रेटर हो जाएगा, अब V करेंगे, बाइंडी हो जाएगा, C करेंगे तो आपको convert into the unique character हो जाएगा, D करेंगे तो टेशन में आएगा, E करेंगे तो आपको lower case में तेंबर नहीं, इसमें टेक्स पर भी वर्क होता है, टेक्स पर भी आदिस पर वर्कर स्प्रेटर इसको टेक्स पर वर्क करके द अब मैं यहाँ पर, मैं करता हूँ, print, print में हम देते है, format, format के अंदर हम देते है, x और x में कॉमा, invert को में देता हूँ, मैं, e जिसमें capital भी लगाते हैं, तो क्या होँ, ओके, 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 x इक्वाल टू, str और इसके अंदर मुझे दना होगा, x, इसमें हम, यह देते हैं, तो क्या है, अगर हम इसको करते हैं, यह देते हैं तो, अगर हम इसमें, यह align होता है, अगर हमने बुला, तो left align हो जाएगा, राइट align हो जाएगा, अगर मैं यहां पर यह देता हूँ, तो यह central align करता है, यह central align, तो यह अगर यूज होता है, जो एक paragraph लिखेंगे, तो paragraph ना पर चीज़ दिखेगा, कि यह align जैसे करता है, लेकिए इसमें, और हम ए दें तो, okay, सारी, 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 सीयंटिविक फोर्मेट करता है, सारी नम्बन में चलता है, नम्मर में बेच लिए अहां पर यसी जो जा लागए, आपके तो फॉर्मेट फॉर्मेट के बारे में आए एक लास में और बताएंगे वी वी में फॉर्मेट बहुत अच्छा रोल दिखा दो अब यहां पर एक यह और आता है जैसे मैं एक लिस्ट बनाता हूँ अब यहां पर देते हैं दबल कोड में माल देजिए दो नाम देते हैं सुझीद कॉमा सिंगल कोड पूजा सिंगल कोड मोहन और यहां पर हम लिखते हैं एक फॉर्म यहां करते हैं प्रीम्ट के अगर एक्स देते तो क्या करेगा यह आपको frozen set आपको शो करेगा तेकि frozen set frozen set के साथ in the curly bracket में सुझीत मोहन और पुजा कौमा करके आपको शो कर तो frozen set के अंदर में आपको यहां पर शो करता है यहां पर कहा रखता है freeze the waste and make the unchangeable तो इसमें क्या करेगा कि आप इसको freeze कर देता है और unchangeable बना देता है frozen set अब इसमें हमने get attribute का हम की formula जालेंगे get attribute एक हमने दिया था delete attribute दिया भी यूज़ किया था अब इसी में हम आता है अब का get attribute अब इसमें करते हैं क्लास लेते हैं कि क्लास क्लास देखिए मैं अल्फावेटिक आपको सिखा रहा हूँ लेकिन सिखाना चाहिए तो मुझे आपको और यहां पर नंबर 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 अपना डाल देता हूँ डबल एफ जीडो टूभाइट से नाइंट्री डबल एफ तो और यहां पर और यहां पर पूर्स में डाल देते हैं अब यहां पर मैं करता हूँ प्रिंट ने प्रिंट उससे पर मिज़े करना पड़ेगा एक्स टीक्वल डूट ऑप इसके अंदर हम डालेंगे अपना प्लास जो की है पर्शन और उसके अंदर एट्रिब्यूट हम डालते हैं कोड्स वह भी कोट अब मैं यहां पर प्रिंट कमार्ड लगाता हूँ और प्रिंट कमार्ड पर अंदर हम यहां पर एक्स करना किजिए यह देखिए आपको एक सब्सक्राइब इस तरह से एक सीदा मिज़ा है हलाकि इसके ज़रूत नहीं होता है हम तो दौत लगाके भी निकाल लेते हैं लेक यह ग्ली यह अग्उट आपको फता ही है अधियर सब्सक्राइब यह जिए यह वेधाल अधिक सब्सक्राइब लेंगे प्रिंट करना है तो लेंध फार्मुले करना है तो अधिक अदर कितना लेंध है कितना क्रेक्टर है तो लेना है अब माल दिजिए अब यहां पर मीन और मैक्स फॉमुले के बारे में बात करने कुछ यहां पर हमको लिस्ट देता है जैसे की हम एक्स इक्वल टू करली राइक्ट में पुटिफ़ाइब थी टू सब्सक्राइब अब मैं यहां पर लगाता हूं कि वाई इक्वल टू मिन और मीन के अंदर में देता हूं एक्स अप्स यहां पर करता हूं प्रिंट वाई आप देखेंगे कि मीनमम वैलू निकालते देखें यहां पर फिर मिनमम हमारा आठ है और ऐसी में अगर मैं वाई इक्वल टू मैक्स लगा दिया और मैक्स मेक्स देदिया तो आप देखेंगे कि मैक्समम वैलू जो है आपकी हुआ जाएगी तिरपार यहां पर यहां पर यहां पर करता हूं वाई इक्वल टू पावर पावर मैं यहां पर 10 का पू करूंगा तो यहां पर आप हंडेड है जाएगा स्क्वाइर बगार निकालने के लिए हम पावर का इस्थमाल करते हैं तो देखेंगे हां पर अंडेड आया पावर गया जबता है पावर का यूज़ करते दिखाता है इच्छा जो फामूले है जो कि आपको यूज़ होंगे के और बात करते ओपन का अब इसमेंगा कट करत है अब मुझे नोटपैट की फाइल ओपन करनी है पाइथन में तो कैसे करें तो तहले हम नोटपैट की फाइल ले लेते हैं मेरे लोकेशन में जहां पर मेरा एक नोटपैट पर फाइल है फिरा डीटी तो दी ड्राइब में डीटी डॉट यहां तो आपस आते हैं और यहां पर हम लिखते हैं एक इक्वल टू ओपन ओपन के अंदर हम डालते हैं इंवर्टर कुमार्ड में दी स्लैस डीटी डॉट टी एक्स टी और यहां पर कॉमा हम करने ते आर कि इसमें आर क्या है आर मतलब होता है यहां कि आर को हमें आए इस पिल्टर कुमार्में डालना हूं अब यहां हम एक काम करने ते हैं एस को प्रिंट करके बिखते हैं कि इस पिल्टर में हीट रीट कुमार्ट के प्रिंट प्रिंट हम यहां पे एस डॉट रीट करें और करते हैं बाद कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब करता हूं एक चोटा सा डेटर बना था कि बहुत ज्यादा डेटा हैं इसका रंस रीज नहीं हम आते हैं एक छोटा रेटर राइट क्लिक कर और यहां पर वन वन इसके अंदर शुजीत कुमार्ट सेव करते हैं अब वापस आते हैं वी इस पोर्ड में और यहां दीची के जगाते हैं वान वन प्यादें अब करते हैं यहां दो वान वन किया नहीं टी डॉट टीची गया दिनो आख एक मिनुट यहां दो आते हैं युट प्यूपियत यहां दीची अची मिनुट बिल्चेट शीची पयादे भीनुट नंबर में इसलिए से अवरा है कि अशरी नें पर देसंस? जैसे तम्हें होने से हैं, इसमें हम DT करते हैं, तब क्या आता है? अब इसमें हम राइट के दिवा पे रीड हैं, अब इसमें हम राइट के दिवा के रीड हैं. कि हां यहां पर यहां पर प्रब्लम है रीड ऑपिन क्लोज करना था आंक से नुकल जाए तो डेटा आपका कितना यह बड़ा क्यों ना हो यहां आ जाए बस यहां में छोटी सी प्रादम पर दूटी इसमें रीड के बुदा अब यहां पर रीड के अंदर अगर मालेजम यहा लैन पर पहला लैन हैं नोमें फाइल करता हूं तो यह लेकर और इजफी तो हुगत आपको अंदर करते को यह एक जितना टाल जाते है और आपना क्रेक्स्वाइब करता है अब आता अरीड लाइन पर हम पांच पांचमा लाइन देखना है और रण करते हैं यह देखिए पांचमा लाइन आपको रीट करके देगी है यह नीचे है पाँच माला हम यहां पर पहला करते हैं तो रण किजिए पहला लाइन लिखेंगे उस लाइन को आपको रीड करके देड़ें जो भी आपके देड़ें अब इस पॉर्म लूप में लगा हैं तो क्या होगा अब इसको यहां पर लूप में लगाता है हम लिखते हैं कि 4 X in F और यहां पर प्रिंट और यहां पर प्रिंट में पर रुखे एक्स आप देखें क्या होगा जितना था सब को रीड करके रहां के लिए इसके साथ और भी चीज़ें कर सकते कुछ लगाना है तो अब इसमें आपको फाइल क्लोज कर देंगे फ्डॉट लिख देंगे तो फिर आपका रन होगे फाइल को प्लोज करतेगा आपको फाइल ओपन नहीं रहेगा फाइल प् एक हम आपको इसके बारे इसके बढ़रे की और जड़ पताएंगे इसको आप संजहेंगे में अब आप करते हम रेंज अब जिसे कि हम लोग लगाते हैं लिखते हैं कि फोर जैसे भी लिखा एक्स इन रेंज और रेंज के अंदर में हम लोग क्या देते हैं आपने लोग कि अंदर कि एक से स्टार्ट और 11 तक चले उस तरह से लिकसे तो हम रिश्च पहले रेंज कर सकते हैं अगरा मैं यहां पर लिख दिया कि 4 नहीं यहां पर एक्स एक्टॉल टू हमने दे दिया रेंज रेंज हम देते हैं 10 और फिर हम नेंगे तो ये और वाई इन एक्स और फिर यहां पी हम करेंगे प्रिंट में हम देते हैं तो सारे numbers को देखेंगे कि आप यह आपको प्रिंट करके हाँ देते हैं तो अब हम 1 देते हैं तो 1 से start करेगा तो स्टाइब करो 10 तक जाओ और से नो तक नहीं जाएगा एक से आपका एक से नो तक रहेगा लिकिन स्टाइब करते हैं तो एक से से start हुआ हमने 10 किया और step 1 किया तो एक एक का step लेके जाएगा ऐसा नहीं कि 10 तक दिखाएगा और एक कम यह दिखाएगा तो range का use अब इसलिए करते है उसके बाद आपका अब इसमें कुछ और function है जो कि हम अनली वीडियो पर बात करेंगे फिलहाल इतना ही थैंक यू